स्रीक आजी सारे नूँ ते सौगत तड़ा चेतन पारत लर निंग ते मैं हां मानविंदर सिंग मांगट ते अज आपपा डिसकस करने जा रहे हैं PCS Department exam दे previous year question paper जिदे विच आपपा डिसकस करांगे civics ते constitution part किसी भी exam दी तयारी लें जो सब तो एहम कुछ initial step हों देने उधे विच्चो एक है previous year questions नूँ देखना ता जो आपा नूँ पता लग सके के question paper दे विच जड़े सवाल आणगे उख किस पदर दे किस standard दे होंगे ता जो आपा अपनी तयारी नूँ सही सेव दे सकिये syllabus नूँ सवाल ना दे according पढ़के बहतर result बनाण दी पुखता तयारी कर सकिये तो आपा देखने यहां के civics ते constitution दे विच्चों किस तरह दे सवाल सानूप previous year आये ने ते केड़े पदर ते PPSC सानूप परखना चाओं दिये है PCS बनाण नहीं SDM लाण नहीं So the first question regarding civics and polity was 124th constitutional amendment bill जिड़ा रिसेंटली पास होया है एहे किस subject दे मुताबिक पास किता गया है किदे मुतलिक पास किता गया है So option सीगे national commission for women बनाओ लें या फिर backward classes commission बनाओ लें या फिर enable reservation for economic and weaker section of society या फिर cooperative societies नो constitutional status देन लें So जे आपाँ एक current affair तो basis question सीगा basically उस दरान जदो एपेपर होया सीगा ओदो 124th constitutional amendment bill आया सी हाजे act भी नहीं सी बनेया So finally ये जो दो act बनादा है तफिर it enabled reservation for economic weaker section of society in educational institute ते सरकारी job दे विच जो 10% EWS reservation हुण स्थापित हो चुक्या है act रही वो इस bill रही ही आया सीगा So current affair ते based question सीगा Then जे आपा आगे चलिये Right to children to free and compulsory education amendment act 2019 एक ही दे बारे है Now ते आंदेन जो गल है के ओ पहला bill सीगा Bill जदो president दी असेंट नहीं हुंदी उस तो पहला bill हुंदा President दी असेंट तो बाद act बन जांदा इस थापित कनून है So current affair question That abolish no detention policy in school So no detention policy नूता Basically abolish करन वास्ते आया ऐसी जड़ा बच्चन फेल नहीं करन दी परंपरा सीगी So regularize all contractual staff hired under RTE Act और आपा वैसे भी सरकारी जौब दे विच है आपा पता कच्चे मुलाजम एं center act नाल पक्के नहीं हुंदे उत्तो education हालांकी concurrent subject है लेकिन state दे जादा तर मुलाजम वो state दे रही पक्के होणगे So obviously this was not true So our answer is only one Moving on The Personal Laws Amendment Act 2019 Again एक कनून ते question आ रहा है That removes which of the following as a ground of divorce तलाग दे जड़े वक्खोवक ग्राउंड ने उना विच्चो इस act रही केड़े ग्राउंड नू हटा दिता गया है हुन उस अधारते तलाग सीख नहीं किता जा सक्दा So the answer was Leprosy कुष्ट रोग नू basically तलाग दे ग्राउंड दे विच हटा दिता गया ता इक ता बंदा पहले ही बिमारी रही ओधी सेवा करन नालो या फिर ओधा साथ दे नालो उन्हों छट जान दा जड़ा ग्राउंड सीगा Then which of the following countries recently exited the organization of petroleum exporting countries which is famously called as opaque जड़ा के तेल बेचन वाले या फिर बड़े पदर ते तेल नू एक्सपोर्ट करन वाले मुलकां दा एक समू है ए संस्था दे विच्चों केडा मुलक ए संस्था नू छटके जा चुक्या है ओमान, कतर, कुवैत, इरान हुन ए चारे ही आपनों लग देने basically के बई oil producing countries ने So किड़ा छटके के आसी That was the Qatar So Qatar हुन भी एक बहुत current affair दे विच एक मुलक है क्योंकि Qatar दे विच FIFA World Cup हो जा रहा है Already ओधी तैयारिया शुरू हो चुकिया ने एक Qatar नो तुसी याद रखना है एक दुबारा दो current affair दे विच है country और एक बहुत prominent सवाल है current affair दे इस बारी के FIFA World Cup जो दुनिया दा सब तो वड़ा खेल आयोजन है After Olympics एक कित्थे होन जा रहे है That is the Qatar Then, simple सवाल, सिद्धा सवाल Which article of the constitution makes provision for disqualification of panchayat members समिधान दी केडी तारा Panchayat member दे disqualification दी गल कर दी है Disqualification दे बारे उत्थे लिखिया होया है और panchayati राज institution ताडे से लेबल से which clear cut mentions है as a topic बाकी topic ता constitution दी provisions दे विच लुके भी होया है Constitution, provision ता सारा ही constitution हो गया But एह topic especially civics दे विच मेंशन कीता गया है ताँ जो आपा उम्मीद कर दे हैं कि Panchayati राजते municipality दे question short shot आउना ही है और आउना भी रहा है पिछले साल आ दे विच So basically जदो आपा ये चीज पढ़ने है The factual answer जिननों आपा notes दे विच भी लिख लाइने है That is article 243F This is the right answer एदे विच अयोगता दा वर्लन कीता गया है सम्विदान दे विच पंचायत मेंबर तो related जैडगे चलिए Who issue notification for the inclusion of area under any municipal corporation So आपा नों ये पता है कि तिन तरादी municipality हुंदी है जै नहीं पता था आपा classes दे विच एद नों बहुत चंगी तरह cover करांगे क्योंकि मैं पहले ही कह चुके है That पंचायती राज ते municipality वी दोनों topic specifically mentioned है ते आपा देखना है दोनों ते सवाल आ रहे है अगे होर भी आउनगे So basically तिन तरादी municipality जै आपा जिकर करिए ते वड़े शहरां वास्ते Municipal Corporation जे तुसी ऐसे शहर तो बिलॉंग कर दे हो जिते मेर साब ने ते Corporation है वड़े शहर दीगिन दीजाओ दा ते जे आपा गल करिए छोटे शहरां वास्ते ते municipality या फिर city municipal ते transitional area ओ इलाके जिड़े पिंड तो शहर बन जा रहे हैं पर ना हजे पिंड ने ना हजे शहर बने ने तो एना नू स्टेट रही notification रही एना नू designate कीता जानदा transitional area तिन तरह दी municipality मौझूद है constitutional scheme देविच तो एक एनदे जेड किसी इलाके नू municipal corporation देविच शामिल करना हो वे अजकल जी मैं आपपा देख देएं के शहर वद्दे जा रहे हैं तो उसी बहुत commonly देख देख दे होंगे के जी ओ फलाने परेंड तो अड़े पंचायत पंचायत तो टोटे की सड़ा था municipality है municipal corporation देविच आ चुकिया उन्हें MC दी चोणा होन गिया सो बेसिकली सवाल है कि किसे इलाके नो corporation देविच सामिल करंदी authority की देखोल है एक्तियार की देखोल है सो municipal corporation ना जी ए नहीं तब executive body थे chief election commissioner एना कोल भी इस तरह देखोई नहीं है मेर साब तो वैसी है आपपा पढ़ांगे बहुत weak authority है एना दा सिर पॉलिटीगल वेटेज हुंदा असल च constitutional scheme देविच एना नो कोई खास पावरा नहीं दित्तिया हुई है सो final state दे हत्थ है जी ये पावर ते अपना answer है governor साब the right to form cooperative societies cooperative society बनाउन दा जिड़ा अधिकार है इन्नों एक fundamental right बना दित्ता गया ते ए दस्वो केड़ी amendment रही बनाया गया मतलब ऐस तो सोखा question नहीं पुछ सकती PPSC simple factual है ते आपा amendments नूँ भी क्योंकि ओ भी constitution the amendments ताटे syllabus दे विच मेंशन ने इन्नों भी आपा चंगी तरह cover करना ते answer is just simple 97th constitution amendment 2011 so basically मतलब ऐ ओचीज जाने जड़ा आपा चंगी तरह अपने syllabus नूँ पढ़ लिए cover कर लिए ता फिर आपा नूँ बाकी option देखन दी विलोड नहीं पहनी आपा सिद्धा answer पे हिट करांगे then next question choose the correct statement ते एना विच्चो correct statement चूज करो जिन आपा देख रहे हैं कि कली सच है दुजी सच है पहली गल्द दुजी सच के दोनों चूट इस तरीके दी options सान्रे कोलने so statement केन दी है पहली that prime minister office deals with the table of precedence and rank and order the officials of union and state government so जड़ा एक table of precedence हुंदा जड़ा protocol वास्ते ए तै करदा है के केड़ी authority दा इस्थान पहले नमबर ते दुजे तीजे चौथे इस तरीके ना लेक list बनाई जान दी है protocol नूँ manage करन वास्ते ते ए table of precedence हमेशा top ते जिदा इस्थान कोई हिला सकदा वो है president of India वो हमेशा पहले नमबर ते होंगे ताहीं उन्हा नू first citizen of India भी कहा जानता है ते एदे वास्ते दूजी statement है that prime minister takes precedence प्राइम मिनिस्टर दा इस्थान केड़ा है ए statement कें दिया जी after president chief justice of India ते vice president एस तो वास्त चौथे नमबर ते की प्राइम मिनिस्टर साब आऊंदे ने so basically ए दोनों ही statements चूटने एथे थोड़ा उन्हा ने game play कीती है जिमें सानू एहसास ता दोआय जा रहा है कि भाई हाँ PM मो प्राइम मिनिस्टर बनाऊंदे होंगे बट ए प्राइम मिनिस्टर नहीं बनाऊंदे ए बनाऊंदी पावर प्रेजिडेंट साब को ले है हालां कि एदे जो असल रोल होंदा है हों मिनिस्टरी दा होंदा है एनू प्रेजर्व करना हों मिनिस्टरी दा कम है तब PM मो तो किते सींच आई नहीं रहा और दुज्जा प्राइम मिनिस्टर दा स्थान जड़ा इननने चीज़ जेस्टिस आफ इंडिया दो भी थल्ले करता एक गल्द है प्रेजिडेंट वास्प्रेजिडेंट तो बाद प्राइम मिनिस्टर दा रैंका होंदा है टेबल ओफ प्रिसिडेंस देविच So, both the statements 1 and 2 are false. C is the answer. अगे चलिए तब फिर तो तिन statements ते पुछा है जिसानू correct option दसो. जदो आपका question दी practice करांगे, अपने course दी दौरान syllabus कवर करांगे, बहुत सारे questions प्रेक्टिस करांगे, ते आपका देखांगे एक चीज़ जरूर देखनी है कि correct पुछा है कि not correct पुछा है कई बार ये पांगे चुठी statement दसो. So, एनू कह जानदा silly mistake, कि आपका not नहीं पड़ेया, ते अपना सवाल ता सही हलो है, ऐसी answer साथ तो गल्त मार्क हो गया. ते सारा आपका practice दे विच इस सारे skills डेवलप करांगे, ना सिर्फ syllabus आपका cover करना है, syllabus नू चंगी तरह याद ते consolidate भी करना है, नाल ही questions दी, जादा तो जादा practice करके आपका A.V. ensure करना है कि question हल करन्दे tricks की हूं देने, उदा skill की है. So, basically, जा आपा पहले statement दो देखिये था, कहने दा जी, fundamental duties were included by 42nd amendment act to the constitution, ते केड़ी committee दी सफारिश्ते, स्वारा सिंग कमेटी दी सफारिश्ते है, दूजी statement कहने दी है, जी जड़ी ब्याली वी amendment सीगी, इनने एक ता part 4A एड़ कीता, ते नाल ही दो article एड़ करते, समिधान दे बिच, पहला कहने दे जी एक बंजा, ते दूजा एक बंजा A, ते तीजी statement कहने दी है, duty to pay taxes was added to article 51A by 44th amendment act, एक होर सोध कीती गई, चताली मी सोध और पे करना भी ताड़ी fundamental duty है, सब तो पहलना था tax वाली गल कट दो, ते आपा ऐसे रहे एक fact, हालांकि और भी fact तुसी याद कर ले होने हैं, ये fact जरू याद कर लो के duty to pay taxes, fundamental duty नहीं है, वो किसी income tax act, GST act दे विच ड्यूटी हो सकती है, fundamental duty था बिलकुल नहीं है, then, कि चताली म बयाली मी amendment ने part 4 एड कीता, हाँ जी एदा एड कीता, लेकिन ये जड़ा कहरे ने कि दो आर्टिकल एड करते, एक वंजा थे एक वंजा ए, एक गल्त है, सिर्फ एक वंजा ए आर्टिकल एड कीता गया सी गा, छोटी छोटी mistakes विच पा रहे हैंने statement दे, ता आ जो, जिना दी ते यारी कच्ची है, जिना ने syllabus नू सिर्फ पढ़ लया, लेकिन consolidate नहीं कीता, question practice नहीं कीते, ओ, एवे दे, छोटी छोटी mistake रही, नंबर ओना दे, कट हम दे जान, ते ऐस बारी था, negative marking भी है, सो आपा mistakes था, बिल्कुल भी afford नहीं कर सकते, that's why I said, कि आपा वद तो वद questions द सही answer ही mark करना है, गल्तियां तो कि में बचना है, so दूजी statement भी गल्त है, ते पहली statement जी खरा सोना, this is all true, स्वरन सिंग साहब दी सिफार्शां ते ही, fundamental duty दा, chapter, समिधान दे विच, बैयाली भी सोध रही, add किता गया सी गा, then choose the correct statement, next question, फिर दो स्वेटमेंट अपाती है, so कह दे, delimitation commission is a constitutional body under article 80, then the presented delimitation of the parliamentary, the assembly constituency is based on 1991 census, but the number of seats for SCs and STs were fixed by the commission on the basis of 2001 census, so दो स्वेटमेंट आ रही, जड़ी सड़ी चुनावी हल के हुं बेने, ओपा में, member of parliament दा हलका है, पा में, MLA दा हलका है, ते ओधी हदबंदी दे उत्ते एक सवाल है, so सब तो पहला, जड़े member of parliament या MLA दे हलके दी हदबंदी करन दा कम है, ओ है ता delimitation commission कोड ही, ये true है, but ये constitutional body नहीं है, ये statutory body है, एक separate, कनून राही, act राही, delimitation commission, act 1922 राही, ये body बनाए सब्सक्राइगी, so constitutional, constitutional body ओ हुंदी है, जो सिद्धी सिद्धी समिधान दे किसे article दे विच दित्ती हुई है, ये बिलकुर नहीं दित्ती हुई, आपा सारा समिधान पढ़ नहीं है, ते आपनों उदेश पता लग जुगा कि एदा दी कोई body समिधान दे विचता नहीं दित वास्ते जड़ी number fix करनी है, reservation दी, legislature दे विच, ओ 2001 census दे, so this part is true, के हाँ दी, 2001 census दे, scheduled caste दे, scheduled tribe दी, reservation policy नो लागू किता जान दा, हदबंदी उस according हुंदी है, ओ हो सीटन जड़ी reserve हुंदी आने, ओ 2001 दे census दे, according उनना number reserve हो जान दा, मन लीगत, बटे कहन दे जी, जड़ी हदब दे census दे हुई है, आ गलत है, जी option, ए 1991 census दे नहीं हुई, जे अपा boundary दी गल करिये था, ओ 2001 census दे ही है, ते जे number of seats दी गल करिये, केडे राज दे विच, किन्ने MLA होनगे, किन्ने MP होनगे, ते ओ दे वास्ते था, 1971 census यूज कीता जान दा, पुराना census यूज कीता जान दा, हु करांगे, ये सारा, well explained हुगा, with facts in the class, so, अपना answer जड़ा हुगा, ओ basically हो जुगा, that both statements are false, दोनों ही गलत दे है, तो आगे चलिए, read the following statement carefully, again statements भी गहे हैं जी, केंदे जी, overseas citizen of India, जड़े होर हुदेने, is a person registered as overseas citizen of India card holder, जिना को नों card हुदा, under, केड़े कनून दे दीन, overseas citizen of India act 1955 दे दीन, जो OCI status मिलदा है, वो overseas citizen of India act 1955 दे दीन, मिलदा है, वो card, ऐस act रही मिलदा, तो दूजी statement के दी है, the central government में cancelled the registration, तो central government खारिज कर सकती है, OCI the status, OCI registration, जे पता लगे के particular OCI card holder, जो है, ओहो, dis affection show कर रहे है, towards the constitution, सम्विदान तो मो तोड हो गया, सम्विदान दे खलाफ कोई कम कर रहे है, ते OCI card आपा cancel कर सकते हैं, OCI status central government खो सकती है, now, this statement is true, सम्विदान दी उलंगना करना, सम्विदान तो मो तो और हों दी इजाजत नहीं दित्ती जानती, बट जे एक एंदा के जी, Overseas citizen of India act रही, एचीज दित्ती गई है, कार्ड दितता गया, एक गल्द है, एक गल्द है, कोई act हिंदोस्तान दे विच है ही नहीं, एक टोटल चूठ statement होना ने पाई है, किस act रही मिलदा है card, ओह है citizen citizen act, citizenship act 1955, simple, citizenship act 1955 रही, एहे card, समुद्रों पार रह रहे, लोका नू, जड़े पार्ती मूदे, उनना नू दित्ता जानता है, so our answer is, that only two is correct, B option, ते अगे जा आपा चलिए, which of the following are the feature of 74th amendment act on municipalities, होना आपा नू पता है, जदो आपा पढ़ांगे ते, 73rd amendment हुई सी, 73rd सोध हुई सी, पंचायता नू सम्विधानिक दर्जा देन नहीं, ते 74th amendment हुई है, मुनसी पैल्टी नू सम्विधानिक दर्जा देन नहीं, so KD statement as रही true है, so again, साथे तो correct statement पुछ रहे हैं, पहले एक हैंदे जी, जडी scheduled caste, scheduled tribe दी, seat दी reservation है, it is in proportion to the population in municipal area, municipal area जिनने percent population होगी, उनने percent seats reserve हो जोगी, SC ते ST दे हक दे विच, then mandatory periodic election at every five year, हर पंच साल ते election करानी municipality दी, मैं लगदा ए statement तो तो सी catch already कर ली होनी है, कि हाँ जी हर पंच साल ते MC दी election हो दी है, then the procedure for maintenance of accounts and audit would be decided by the state governor, की एना दे account ते audit, गवर्नर साप decide करनगे कितना होनगे, next, नगर पंचायत, for smaller urban area is provided, smaller urban area दे विच नगर पंचायत होगी, ते आखरी गल है, that one third seats shall be reserved for women, एक तेहाई seat women वास्ते reserve है, अच्छा ए भी statement उसी फड़ ली होनी है, कि हाँ जी, one third seat reserve होंदी है minimum, excluding the number of seats reserved for SC and ST women, क्या एहे जड़ी one third seat reserve है, एस तो वक्ख one third seat और reserve है, SC ते ST women वास्ते, होंज आपा देखिए, ता आपा दूजी statement आपा नूँ पता लगया, यह true है, जी पहली statement देखिए ता हाँ जी, SC, ST reservation policy वी, population दे, proportion दे, विच ही लगू कीती जान दी है, municipalities दे विच, पंचायद दे विच भी, पर दे अपा आईए tीजी दे, ता तीजी option गलत है, audit दे, account state governor साहब नहीं decide कर दे, देन, आपा थोड़ी देर पहला ही गल कीती सी जी, किसी question दे विच, के, तिन तरादी municipality है, वड़े शहर वास्ते, municipal corporation, छोटे शहर वास्ते, smaller urban area वास्ते, city municipality, ते नगर पंचायद किते हैं, आपा गल कीती सी, transitional area, जड़े पिंड शहर बन जा रहेने, पर हजे शहर नहीं बने So, this is clear cut, again wrong, and finally, एक देहाई सीट विमन वास्ते रिजर्व है, जे एथे तक गल हुं दी, आपा केंदे true, लेकिन statement एथे नहीं रुख दी, एक एंदे, excluding the number of seats reserved for SC and ST women, एचीज गलत है जी, basically, एए excluding नहीं है, including है, मतलब के, जेडी seats reserved हुं दिया ने, scheduled caste, scheduled tribe women वास्ते, ओ भी, seats जो के women वास्ते रिजर्व है, ओधे विच ही शामिल हुं दी है, ओधे विच ही गिनती हुं दी है, तो देखो किना minor फर्क पाया, किने PPSC टोहा पट रही है कि एथे था, candidate गलती करूगा ही करूगा, आपा में silly mistake कर जे, सिर्फ including दी था, excluding word पाता, ते जान बुझ के गलती गराई जा रही है, तो answer अपना है 1 and 2 only D, अगे आपा एक question देखिए, 12th schedule of the constitution does not contain the following, 12th schedule जो 74 वी amendment रही आया, ते municipality नू दे दित्ते जान वाले या दिये जान सकन वाले, topics ना डील करदा, ओदे विच्चों, केडा does not contain, मैं हुने ही क्या आजीगा, आपा ये बड़ा देखना है कि not पुच्छा है कि correct पुच्छा है, ते ये जो केडा नहीं है, जड़ा municipality नू ट्रांसफर कीता जा सक्दा, state government दी मन्शा थे, ओधी इच्छा थे, ओधी discretionary power है, so fire service हुना आपा नू पुटा शेहरी ता ए हैगा, then roads and construction of bridges, ए वी चीज मुनसिपालिटी नू ट्रांसफर कीती जा सक्दी है, then market and fares and urban poverty elevation, हुन जी urban poverty elevation ता हो गई होगा, so basically market and fares, ए नहीं दित्ते जा सक्दे, जड़े तड़े मेले ते बजार ने, हलंकि ए टॉपिक 11 में शेडियूल चाहेगा, पंचायता नू दित्ता जा सक्दा, 11 में शेडियूल दे विच 19 टॉपिक ने, जड़े पंचायता नू डेडिकेट कीते जा सक्देने, ते 12 में शेडियूल दे विच 18 टॉपिक ने, जो state सरकार्दी डिस्क्रीशन ते, municipality नू डेडिकेट कीते जा सक्देने, so market and fares नहीं है C is our answer, not आपा देखना सीगा Next 11th schedule ते भी question आया है सनु, आपा देख रहे हैं कि परमार है, पंचायत ते municipality नू लेके, तो favorite topic है PPSC दा syllabus भी ओचीज़ इस्टैबलिश किती है वक्रा लिखके, so 11th schedule of the constitution contains the following, उन 11th schedule the topic विच्चो, केडे हन 11th schedule deals, आपा होनी गल किती पंचायता नू, दे जान सकन वाले topics, so cattle pond, preservation of cruelty to animal so basically अगला हैगा regulation of land, reuse and construction of building, तीज़ा है regulation of slaughterhouse and tannery ते चौथा है maintenance of community assets, हो जीजे आपा ऐसनू common sense दे आरते हल करन जामांगे, so आपा नू लग हुआ, cattle ponds means, छपड, जड़े हम तो और ते पिणनाची देखनू मिल देने हालांके उत्थे भी सुकदे जा रहे हैं ते दूज़ा जी, prevention of cruelty to animal भई, animals नाल को cruelty ना होए, ते सब तो suitable ता आपा नू एहे लग रहा है but law, कनून ये बिलकुल different चीज़ हो यांदी है ते कई बारी common sense कम नहीं करदा तो उसी सरकारी job दे विच इन्हेंने साल लाएने तो अनू पता है कि common sense कई बारी सरकारी दफ्तरा तो बाहर खड़ा मिल दा है दफ्तरा दे विच rules कम कर रहे हो देने रूल दे विच की लिख्या होया है so interestingly ये आंसर तब बिलकुल नहीं है जादा तर लोग की ये मार्क करनगे जे प्रॉपर तैयारी नहीं कीती होई दुज्जा land reuse construction of building AV जी municipality दा topic है then regulation of slaughterhouse कटान कर ते tanneries, हड़ा रोडी वगेरा उस तो related AV नहीं है ultimate maintenance of community assets is our answer next questions are constitution दा किड़ा part so आप अगल करांगे constitution दी मोटी मोटी तिन वाइटल स्टाटिक्स ने एक है article की होंदेने parts की होंदेने the schedule की होंदेने so ए part में उस पे question है ते बिलकुल factual question mint नहीं लगना आप ठीक तरीक के नाल quality ते syllabus भी cover कर लिया था ते केंदा जी केड़े part हीटा finance, property, contract ते suits आउँदेने आप अगल करीए fundamental right केड़े part चाऊँदेने साथा जी part तेने चाऊँदेने जी judiciary केड़े part चाऊँदेने जी part 5 चाऊँदेने थोड़ी देर पहला आप फंडामेंटल ड्यूटी दा कर रहा है जी part 4 एदे विच चाऊँदे तब finance, property, contract ते suits केड़े part हिटाऊँदेने and clear cut answer C part 12 factual question ए उस level दा नीज में आप पहला देखना है कि छोटी-छोटी mistakes करा रहे ने या twist कर दे रहे ने इस इंपल question तो अनुपाया गया गया So basically आपा 15 question लगबग एदे विच डिसकस कीते ने मैं डिसकस करके ए भी तो अनुदसना चाऊना के भी किस तरीके दा standard होगा जे आपा analysis दी गल करिये ते हुन तक तो अनुद्धी आपा आपा एस paper नो हलकेज नहीं ले सकते है आपा एगल नहीं कर सकते है के साड़ा एहे question paper दा पदर जिड़ा regular PCS होंदा ओस तो cut होगा हाँ एक benefit है के syllabus थोड़ा वखरा है साड़ी सेट नहीं हैगा ओबेनेफिट साड़ी बहुत वदिया मिल गया ते सब तो वड़ीगल mains वद तो वद चीज़ा नहीं याद करना है internalization करना है होना दा concept clarity थे facts आपा याद करने लिखन वाला कम notes बनाउन वाला कम जड़ा वड़े पदर थे mains regarding होंदा ओ समस्या साड़ी हल कर दती है PPSC ने बट एदे नाल जे आपा paper नहीं भी हलका ले लिए ता ये तरीका साही नहीं है ultimately मैं कहना ये चौना के तानू PCS ही लोना SDM ही लोना है PPSC ने ते ओसे standard पे पर्ख कीती जाओगी जिस standard पे general PCS दे विच कीती जान दिये और कट अगट आपा ता हलका लेके नू बिलकुल नहीं चल लांगे आपा previous year 15 question देख चुके हैं हालांकि कुछ question straight आएने तो तयारी दे बेशते वदिया तयारी दे बेशते बहुत सोखे हो हल हो जानगे लेकिन नालो नाल अदे question एमे दे सीगे जिदे च statement पुछी हुई है not पुछ्या होया है ओदे वास्ते सानू clear cut तयारी चाहिए आपा देख या एको फर्क पाया statement दे विच including ते excluding दा SCST महिलावा दी reservation including है जा excluding है ऐस एक शब्द ते ही सारा question पल्ट गया सो ए चीजां आपा ओदो फड़ पामांगे होरा तो competitors तो आपा आगे किमे निकलांगे जदो एना चीजा दी वदिया तयारी करांगे golden opportunity है PCS दे विच सेलेक्ट होन दी ते नाल ही सानू वदिया एक time भी मिले होया है क्योंकि अपा उमीद कर दे हैं February, March तक ता paper नहीं होन वाला इना time तो वैसे भी जन्वरी तक जो तो आड़ा सारा प्रोसेसर ओ चलना है जो notification रही है आपानू पता लग गया है so basically इना ही time चाहिदा है एस पेपर नू क्लियर करना वास्ते बशरते के regular अप्रोच नाल आपा सारे सब्जेक्टां दी एक consolidated पढ़ाई करिये एक मजबूत तयारी करिये जो कोई कसर बाकी ना रवे किसे भी अदारते आपा competitors तो पिछे ना होईए so all the very best आपा और भी discussions नाल और better understanding बनावंगे एस exam दी thank you, thank you so much सशिकाल सारे नू